नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, hadapa sabhyta टॉपिक से संबंधित कुल पंद्रह वीडियोज इस चैनल पर अपलोड हो चुके हैं। सभी वीडियोज को आप एक ही प्लेलिस्ट में, प्राचीन भारत की प्लेलिस्ट में ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, इन वीडियोज में लघु उत्तरात्मक प्रश्न, hadapa sabhyta की विशेषताएं, hadapa sabhyta की धार्मिक विशेषताएं और hadapa sabhyta से संबंधित एनसीईआरटी के नोट्स, एनसीईआरटी की जो बुक्स में नोट्स हैं वो वन लाइनर वे में पेज वाइज आपको समझाया गया है। तीन चार वीडियोज हैं, उनको भी आप देख लीजिए। एनसीईआरटी class 6th और Class 12th की एनसीईआरटी कवर कर दी गई है। और फ्रेंड्स, ट्रिक से भी बताया गया है इसमें hadapa sabhyta से संबंधित क्वेश्चंस को याद करने का जो इतना भी ट्रिक बनते हैं वो भी बताए गए हैं इस चैनल पर। और previous exams में पूछे हुए क्वेश्चंस तो आप ज़रूर कवर कर लें। छियानवे क्वेश्चन इससे पहले के चार पार्टों में मैंने कवर करवाए हैं, उनको आप ज़रूर देख लें। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं, sindhu ghati sabhyta से संबंधित, harappan civilization से संबंधित, indus valley civilization भी बोलते हैं इसको इंग्लिश में। इसका रियल नेम क्या है? hadapa sabhyta इसका रियल नेम है, क्योंकि सबसे पहला खोजा गया स्थल कौन सा था? हड़प्पा था। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? इनमें से कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो ये मोहनजोदड़ो जो स्थान है ये सिंधु सिंध रीजन है जो पाकिस्तान का, वहाँ पर स्थित है। हड़प्पा ये भी पंजाब प्रांत में है, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है। लोथल भारत के गुजरात प्रांत में है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा। चन्हूदड़ो, कोटदीजी ये सभी के सभी पाकिस्तान में है। और सूत का गैंडोर ये स्थान भी कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। तो स्थानों का नाम है, आपको जगह का नाम जरूर याद रहना चाहिए, एग्जाम्स में कई बार पूछे गए हैं। sindhu ghati sabhyta के लोग किस पर विश्वास करते थे? तो sindhu ghati sabhyta के लोग किसकी पूजा करते थे? मातृ देवी की पूजा वो करते थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा मरण मूर्तियां इनकी मिली हैं इस सभ्यता की खुदाई में। मातृ शक्ति की ये पूजा करते थे indus valley civilization के लोग। तो स्त्री को देवी के रूप में ये पूजा करते थे। मूर्तियों से ही अनुमान लगाया जा सकता है कि ये इनकी मातृ सत्तात्मक थी। सैंधव सभ्यता जो थी ये मातृ सत्तात्मक थी। सिंधु सभ्यता के लोग, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? इनमें से ऑप्शन बी ओनली करेक्ट रहेगा। सुमेरिया के साथ व्यापारिक संबंध इनके थे। सुमेरिया किस सभ्यता का पुराना नाम है? मेसोपोटामिया। बाद में इस सभ्यता का नाम मेसोपोटामिया की सभ्यता हो गया था। मेसोपोटामिया एक स्थान है इराक में, वहाँ से इनके व्यापारिक संबंध, sindhu ghati sabhyta के लोगों के व्यापारिक संबंध इनके साथ बहुत ही गहन थे। सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? महान स्नानागार, इसको ग्रेट बाथ बोलते हैं इंग्लिश में, तो ये कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो नामक स्थान से। मोहनजोदड़ो कहाँ पर है? सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है।
और हड़प्पा रावी नदी के तट पर है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर है। सबसे मेन नदी इस सभ्यता की कौन सी थी? सिंधु नदी थी, उसके बाद सरस्वती नदी थी। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है काली चूड़ियाँ, ये कहाँ पर है? हनुमानगढ़ राजस्थान में। लोथल गुजरात गुजरात भारत में स्थित है। अगला प्रश्न, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? हड़प्पा काल के ही लोग मूर्ति पूजा भी करते थे, तो उसी टाइम से कांस्य युगीन ये सभ्यता थी। hadapa sabhyta जो थी ये कांस्य युगीन सभ्यता थी और इसको आद्य ऐतिहासिक युग की कैटेगरी में रखा जाता है। आद्य ऐतिहासिक युग की कैटेगरी में क्यों रखते हैं? क्योंकि इनके लिखित साक्ष्य पढ़े नहीं गए हैं। और ये पूर्व आर्य पूर्व आर्य सभ्यता के लोग मूर्ति पूजा आरंभ कर दी थी। पूर्व ऑप्शन बी इसका करेक्ट रहेगा। प्रत्येक क्वेश्चन में उसका साल भी लिखा हुआ है और किस एग्जाम में ये पूछा गया है साथ में लिखा हुआ है, ये भी आप देखते चलें। hadapa sabhyta के अंतर्गत गोदावरी घाटी में विकसित सभ्यता क्षेत्र कौन सा था? तो गोदावरी घाटी में कौन सा सभ्यता कौन सा क्षेत्र था? दैमाबाद। ये सबसे दक्षिणी हिस्सा था इसका। सबसे उत्तरी हिस्सा था मांडा जो जम्मू कश्मीर में है, और सबसे दक्षिणी हिस्सा क्या था? दैमाबाद। ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट, hadapa sabhyta में लाजवर्द मणि का आयात किस क्षेत्र से होता था? तो इस स्पेशल ये नीले रंग की मणि के लिए, लाजवर्द मणि के लिए एक स्थान स्थापित किया गया था अफगानिस्तान में। बाकी अफगानिस्तान में कोई भी स्थल नहीं था sindhu ghati sabhyta का। ये इसी को प्राप्त करने के लिए, लाजवर्द मणि को ही प्राप्त करने के लिए ये स्थान स्थापित किया गया था। और इसका नाम है सरतोगई या सतुगई, सतुगई भी लिखा मिलेगा और एनसीईआरटी की भी बुक में सरतोगई लिखा मिलेगा। तो ये स्थान था, ये कहाँ पर, और इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा, बदखशा, ये स्थान है अफगानिस्तान में। और इसके बारे में देख लीजिए, सरतोगई ये अफगानिस्तान में हड़प्पाकालीन स्थल था। इस स्थान के पास सर ए जंग संग की खानों से लाजवर्द मणि मिलती थी, वहाँ से लाजवर्द मणि लाई जाती थी हड़प्पा के स्थलों पर। hadapa sabhyta की दो नवीनतम खोजें कौन सी हैं? तो धोलावीरा इसकी सबसे नवीनतम खोज है hadapa sabhyta की। ये ऑप्शन सी इसका सही रहेगा, कुंतासी और धोलावीरा। नेक्स्ट, मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो सबसे बड़ी इमारत कौन सी मिली है? मोहनजोदड़ो क्या है इस सभ्यता की, पूरी सभ्यता की, पूरी hadapa sabhyta की सबसे बड़ी इमारत कौन सी मिली है? अन्नानागार। अन्नानागार ये इसको जो है एनसीईआरटी की बुक में इसका नाम लिखा मिलेगा माल गोदाम। माल गोदाम भी बोल देते हैं इसको, धान्य कोठार भी लिखा मिलेगा कई बुक्स में। या अनाज रखने का ये गोदाम होता था, एक तरह का अनाज रखा जाता था इसमें, टैक्स वगैरह से कलेक्ट किया गया या फिर बेचने के लिए संग्रहित किया जाता था। जो अनाज फालतू था, जो बच जाता था, उस अनाज को अन्नागार में संग्रहित कर लिया जाता था। ये मोहनजोदड़ो से मिली है और हर एक स्थान से अन्नागार मिले हैं, लेकिन ये वाला जो अन्नागार था ये सबसे बड़ा था। हर एक hadapa sabhyta के स्थल से अन्नागार के अवशेष जरूर मिले हैं। सिंधु सभ्यता को hadapa sabhyta क्यों कहा जाता है? तो इसका कारण मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, आईएएस के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सबसे पहले खुदाई हड़प्पा नामक स्थान पर ही हुई थी, इस कारण से इस स्थान को hadapa sabhyta कहा जाता है। और जिस सभ्यता के जो लिपि है वो पढ़ी न जा सके, उस सभ्यता का नाम उसके सबसे पहले खोजे गए स्थान के नाम पर कर दिया जाता है। 1921 में इसकी खोज की गई थी और ये किस नदी के तट पर मिला था? रावी नदी के तट पर हड़प्पा शहर मिला था। किसने इसकी खोज की थी? दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी हड़प्पा की। जिस सभ्यता के लिखित साक्ष्य न पढ़े जा सकें उस सभ्यता को पहले पहले सबसे पहले खोजे गए इस नगर के नाम पर नामकरण होता है। सबसे पहले खोजा गया इस सभ्यता का नगर कौन सा था? हड़प्पा। इस सभ्यता की लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है, इसको आद्य, इसी कारण से इसको आद्य ऐतिहासिक युग के अंतर्गत रखा जाता है। कांस्य युगीन ये सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता के मापक किसके गुणज के भार के थे? नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें किस गुणन भार के थे? ये सोलह के गुणा में थे। सोलह के गुणा में यानी बत्तीस के जी, सोलह के जी, बत्तीस के जी, अड़तालीस के जी। यदि आपको कोई चीज़ खरीदनी है तो वो सोलह के जी मिलेगी, उसके बाद आपको बत्तीस के जी का ही ऑप्शन है, आप पच्चीस के जी नहीं ले सकते। उसके बाद अड़तालीस के जी का ही ऑप्शन है। इसी तरह ग्राम में सोलह ग्राम की मिलेगी, बत्तीस ग्राम, फिर अड़तालीस ग्राम। नेक्स्ट प्रश्न, सिंधु सभ्यता के निम्न में से कौन सी चीज़ें पाई गई हैं? सिंधु सभ्यता से कौन कौन सी चीज़ें पाई गई हैं? अन्नागार मिला है, दो मंजिला भवन मिले हैं, मंदिर नहीं मिले, विष्णु की मूर्ति नहीं मिले, ये पॉइंट याद रखें। अन्नागार मिला है, वहाँ से दो मंजिला भवन मिले हैं, स्नानागार भी मिला है। महान स्नानागार कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से। एक मंजिला भवन भी मिले हैं, अन्नागार भी मिला है, लेकिन विशेष जलाशय नहीं मिले हैं। चौड़ी सड़कें मिली हैं, स्नानागार भी मिला है, लेकिन स्नान करते हुए पुरुष की मूर्ति नहीं मिली है। तो इसमें से सबसे सही कौन सा रहेगा? ऑप्शन बी इसका सही रहेगा।
नेक्स्ट, मोहनजोदड़ो से प्राप्त साक्ष्य कौन कौन से साक्ष्य मिले? मोहनजोदड़ो नामक स्थान से मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर था और सबसे महत्वपूर्ण स्थल था। इसके साक्ष्य सबसे ज़्यादा इसी शहर से साक्ष्य मिले हैं इस सभ्यता के। विशाल स्नानागार यहाँ मिला है, अन्नानागार भी यहाँ मिला है और कांस्य की नर्तकी की मूर्ति यहाँ पर मिली है। नाचती हुई कन्या की मूर्ति बहुत ही इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट रचना है इस सभ्यता की। पशुपति मोर भी यहीं से मिली है, एक विशेष प्रकार की मोर। एक और एक सेल खड़ी का बना हुआ प्रिस्ट की मूर्ति मिली है, यानी पुजारी की मूर्ति मिली है जो कंधे पर कमल डाले हुए है। हड़प्पा निम्न में से किस सभ्यता से संबंधित है? इनमें से कौन सी सभ्यता से संबंध रखता है हड़प्पा शहर? तो हड़प्पा शहर जो है सबसे पहले खोदा गया शहर था इस सभ्यता का। कौन सी सभ्यता का? सिंधु सभ्यता का। वैसे इस सभ्यता का रियल नेम क्या है? हड़प्पा सभ्यता ही रियल नेम है, लेकिन इसको सिंधु घाटी की सभ्यता भी बोल दिया जाता है। और भी कई नाम इसको दे देते हैं, जैसे कि सिंधु सरस्वती घाटी की सभ्यता भी इसको बोल देते हैं, लेकिन रियल नेम इंडस इसका हड़प्पा सभ्यता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय टेराकोटा प्रसिद्ध है। टेराकोटा क्या होता है? आग में पकाकर, मिट्टी को आग में पकाकर बनी गई वस्तुओं को टेराकोटा कहते हैं। जैसे मटके वगैरह, मर्द बांड वगैरह किसी तरह बनाए जाते हैं। उस टाइम पे मोर वगैरह कई सारी चीज़ें इस तरह से टेराकोटा से बनाई जाती थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, जन सामान्य की भारतीय संस्कृति एवं जीवन के बारे में महत्वपूर्ण सामग्री प्रदान करने के लिए। तो उस टाइम के आम जनता किस तरह से रहती थी उसका पता कैसे चलता है? टेराकोटा से ही पता चलता है। हड़प्पा सभ्यता की जो मर्दभांड वगैरह खुदाई में मिले हैं उन्हीं से उनके जीवन के बारे में पता चलता है कि किस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल वो करते थे, किस तरह रहते थे। हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, किस युग से संबंधित है हड़प्पा सभ्यता? हड़प्पा सभ्यता जो है आद्य ऐतिहासिक युग से संबंधित है। प्राग ऐतिहासिक युग ये इससे भी पहले का युग होता है। ऐतिहासिक युग यानी उसके बाद का युग। ऐतिहासिक युग वो है जिसकी साक्ष्य लिखित में हमें मिले हैं, जैसे कि वैदिक सभ्यता हो गई। आद्य ऐतिहासिक युग के लिखित साक्ष्य तो मिले हैं लेकिन वो पढ़े नहीं गए। प्राग ऐतिहासिक युग के कोई भी साक्ष्य नहीं मिले, लिखित साक्ष्य मिले ही नहीं इस सभ्यता के, लिखना ही नहीं जानते थे इस सभ्यता के, इस युग के लोग। तो प्राग ऐतिहासिक युग लिखित साक्ष्य नहीं मिले हैं इस के, और आद्य ऐतिहासिक युग के लिखित साक्ष्य मिले लेकिन पढ़े नहीं जा सके हैं। तो इसी कारण से इस सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक युग के अंतर्गत रखा गया है हड़प्पा सभ्यता को।
कांस्य युगीन सभ्यता थी ये। उस समय कांस्य, कांसा धातु की खोज हुई थी। तांबा और टिन को मिलाकर कांसा धातु बनती है, इस धातु की खोज हुई थी, इसी कारण से इसको कांस्य युगीन सभ्यता बोला जाता है। चन्हूदड़ो से किस किस के साक्ष्य मिले हैं? चन्हूदड़ो कहाँ पर है? तो ध्यान रखें ये कहाँ पर है, सिंध पाक, पाकिस्तान में स्थित है ये स्थान। और मन के बनाने के बड़े बड़े कारखाने यहाँ पर स्थित थे चन्हूदड़ो नामक स्थान पर। सिंध पाकिस्तान का रीजन है। इसके साथ ही सिंध प्रांत में बहुत सारे स्थल हैं, मोहनजोदड़ो, कोट दिज्जी, आमरी और चन्हूदड़ो। आमरी का जो, आमरी के बारे में कहाँ से पता, ये जो बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल था, ये मोहनजोदड़ो के पास ही था। आमरी के जो लोग थे अपना सामान बेचने के लिए मोहनजोदड़ो जाते थे। और इसी तरह से मोहनजोदड़ो नाम की एक मूवी है, उसमें भी इसी तरह से दिखा। आमरी में जन्म पालन पोषण होता है उस मूवी के हीरो का, ऋतिक रोशन का। चन्हूदड़ो से क्या क्या साक्ष्य मिले हैं? मेकअप का सामान मिला है, लिपस्टिक वगैरह मिली है, और दुर्ग किलेबंदी नहीं थी इसमें, ये पॉइंट भी है। इस ये एकमात्र शहर था जिसमें कोई भी किलेबंदी नहीं थी। यहाँ पर श्रमिक लोग ज़्यादातर रहते थे। यहाँ पर मन के बनाने के बहुत ज़्यादा कारखाने मिले हैं। तो एक तरह से इंडस्ट्रियल एरिया था उस सभ्यता के लोगों का ये चन्हूदड़ो, सिंधु नदी के तट पर था ये। ये मेरे बाकी वीडियोज हैं hadapa sabhyta से संबंधित, इनको भी आप ज़रूर देख लीजिए। hadapa sabhyta से संबंधित जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे गए हैं सभी के सभी मैंने कवर कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स आपको कमेंट्स में लिखकर बताना है कि hadapa sabhyta का सबसे नवीनतम खोजा गया स्थल कौन सा है। हड़प्पा का सबसे नवीनतम खोजा गया स्थल कौन सा है? सूरकोटदा एक स्थान है, वहाँ से किसके साक्ष्य मिले हैं? सूरकोटदा नामक स्थान से किसके साक्ष्य मिले हैं? किस जानवर के साक्ष्य मिले हैं? किस जानवर की हड्डियाँ वहाँ से मिली हैं? ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो फ्रेंड्स आपको जो ये प्लेलिस्ट दिखाई दे रही हैं स्क्रीन पर, इनको भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। और एनसीईआरटी के मेरे नोट्स hadapa sabhyta से संबंधित वो भी ज़रूर पढ़िएगा, आपके एग्जाम्स में काम आएंगे। धन्यवाद।